यूपी निकाई चुनाओं के पहले चरण का मद्दान हो चुका है दूसरे चरण का मद्दान 11 मई को होना है जिसको लेकर परतियासियों ने परचार परसार तेज कर दिया है फिलाल हमारे साथ यहाँ पर मौझूद है कोंग्रेस परतियासी अनिल कश्प इन से जानते हैं कि परर दियान की चल नहीं है परचार परसार किस तरीके से कर रहे हैं लोगों के चर आए कैसे दूसरी पारटी के लोग तो जया करके जिसका जोर ज्यादै होता है उसका अफवावे खराब अफवाफ ला देते हैं अब किसी को समर्तन दे रहा किसी को वो है किसी को बोट मिलती यह किसी को थोड़ी बोट मिलेगी मुझे इतना अच्छा समर्तन मिला है जो बोट मिल रही है फर्स्ट नंबर पर चल रहा हूं मुकाबला किस से मान के चलने हैं जो भी मेरे सामने परतिया सी है वे हर बार एक भी रादरी कहते है सरो समाज से मुझे समरतन मिलदा है और उन्हों खुला समरतन में अच्छा जो आपके मुद्दे हैं किन मुद्दे को ले के आप चर्चा कर रहें देखो मुद्दा सहर में बहुती दंदी का डेर है शेर में स्चालि नाल ऐसा वो इतनी छोटय बना दिए बड़े बड़े नाले में सफाई हो जाती थीDie पाइन चल जाता था अब ऐसा चोटा नाला बनादि लाधिया चाकी मतलब साहरी सेहरी अगाकर नाला बंद कर दिया और साहरी पानी से थोडिसी बार सल्थ जल्मगन हो तो आपकी पार्टी का कोई शिर्षिस तरी नेता भी आएगा परचार परचार में या बस खाली आप इस्थाने लोगी परचार में ने ने खोगरेश के सभी वरेश नेता अलग अलग टीम बना करके परचार में लगे हुए है जब उनको बलाता हूं तुरंत मेरे साथ माया तो अभी हमने चर्चा की अनिल कस्षप से जो कोंगरेश समर्थित परतियासी है हाथ का पंजयन का चुनाव निसान है अफाव को लेकर इनका कहना है कि समाज में जो अफाव फैल लई है वो गलत है इन्होंने किसी को समर्था नहीं दिया है यह चुनाव मैदान में है और लाल डो टो डोर कैम्पेन करें हैं लोगों से वोट मांग रहे हैं अरुन राठी बासकर समचार बागपत